बॉलिवुट की हर खबर के लिए प्रस कीजे बेल आइकन और जुडे रहे ये वाटसप बॉलिवुट के साथ फैशन की बात करें तो रनवीर सिंग अपने बोल्ज और अनकन्विंशनल विकल्पों के लिए चाने जाते हैं जहां उनके हली में न्यूट फोटो शूट को इंडस्टी में कई लोगों ने सराहा वही कुछ लोग इससे नाराज भी दिख रहे हैं मुंबई के एक एडविकेट और एंजियो ने अभिनेता के खिलाफ मैगजीन पर न्यूट फोटो शूट से महिलाओं की भावनाओं को आहात करने का आरोप लगाते हुए मामला दर्ज किया मुंबई पुलिस ने बाद में जैश भाव जोरदार अभिनेता के खिलाफ मामला दर्ज किया और उस पर अब खबर आई है कि उन्हें पुलिस ने इसी महीने 22 अगस को पूछताच के लिए बुलाया है हाली में रिपोर्ट से पता चलता है कि रनवीर सिंग को उनके पेपर मैगजीन के नीट फोटो शूट के संबंद में पूछताच के लिए अधिकारियों द्वारा बुलाये जाने के बाद पुलिस टेशन जाना पड़ेगा एक NGO द्वारा चेंबूर पुलिस टेशन में मामला दर्ज किया गया था जिसके बाद पुलिस ने इंटर्वीन करने और कारवाई करने का फैसला किया रिपोर्ट में कहा गया कि उक्त पुलिस स्टेशन के अधिकारियों को भी अभिनेता के घर पर भेजा गया ताकि उन्हें जाच के दोरान सहीयोग करने के लिए नोटिस भेजा जा सके लेकिन बताया गया कि वह शह से बाहर है रनवीर सिंग ने पेपर मैगजीन के लिए अपने न्यूट फोटो शूट से तस्वीरे शेयर करने के लिए इंस्टाग्राम का सहारा लिया जहां इंडस्टी फ्रेंज उनकी पसंद के समर्थन में सामने आए वहीं NGO ने अभिनेता के खिलाफ महिला भावनाओं को ठेस पहुचाने और महिला की शील भंग करने का आरोब दर्ज किया उनकी शिकायत के बाद मुंबई पुलिस ने अभिनेता के खिलाफ एक्स 292, 293 और 509 के तहट FIR दर्ज की उनकी शिकायत के बाद मुंबई पुलिस ने अभिनेता के खिलाफ अंडर सेक्शन 292, 293 और 509 IPC के अलावा सेक्शन 67A Information Technology Act भी लगाया काम की बाद करें तो रनवीर सिंग अपने सिंभा फिल्म निर्माता रुहिशेटी के साथ फिर्ज से सरकस फिल्म से जुडेंगे और उनके साथ पूजा हेगडे और जैकलीन फेनैंडेज भी हैं उन्होंने हाली में आलिया भट के साथ करन जोहर निर्देशित रौकी और रानी की प्रेम कहानी की भी शूटिंग पूरी की फैमिली रॉम कॉम में धरमेंद्र जया बच्चन और शवाना आजमी भी हैं आप स्टोरी के बारे में क्या सूचते हैं हमें कमेंट कर जरूर बताएं और बाकी खबरों के लिए बने रहें वाटसब बॉलिवुड के साथ